नमस्कार, आज हम लोग पढ़ेंगे कामता प्रसाद की एक यात्रा वृतांत हुंडरू का जलप्रपात। इसमें आदिवासी संस्कृति के जो धार्मिक और सांस्कृतिक स्थलों का जो वर्णन और उन संस्कृतियों की प्राकृतिक दृश्यों की पर, प्रतिष्ठता के उद्घाटन के रोचक तत्व के रूप में यहाँ पर उपस्थित किया गया है। छोटा नागपुर का एक टुकड़ा है। जमीन में हरियाली है, आकाश में नीलिमा, पग पग पर पहाड़ों को देखकर धरती भी उभर खाबड़ और ऊंची हो गई है। तीव्र धारा और गंदले पानी के साथ नदियां बल खाती बह रही है, जिन्हें मैदान की छाती चीरी है और पर्वतों का अंतर फोड़ा है। झाड़ी झुरमुटों, पेड़ पौधों और लता गुल्मों के साथ जंगल अपनी जगह पर आबाद है, जिन्हें जंगली जानवरों की शरण दिया। बेहतरीन सड़कें जिनके बनाने में ठेकेदारों को कम मेहनत नहीं, बहुत ही मेहनत करना पड़ा था। विभाग को कम व्यय पड़ा, सांप की तरह भागी जा रही है और कहीं के साथ कुछ सवारी पर कुछ पैदल मुसाफिर भी द्रुत गति से चल रहे हैं। यह उनकी मार्मिक दृष्टिकोणों का अध्ययन करा रही है। धरती पर आदिवासियों का नृत्य हो रहा है और आसमान में बादल आंख मिचौली खेल रहे हैं। जन जन के कंठ से मादक गीतों की सृष्टि हो रही है, जिससे पहाड़ और मैदान गूंज रहे हैं। जंगली जानवरों की आवाज़ों के साथ जंगल का कोना कोना बोल रहा है। विचित्र विचित्र पक्षियों की चहक से पेड़ के शाखाएं गुलजार हो रही है। जब जंगल ही है तो वहां पर तो चिड़िया, जानवर और पानी के झरनाओं का जो मिश्रित अंश है वह देखने को मिलेगा ही, क्योंकि वह एक अनोखा दृश्य प्रस्तुत करता है। सुंदर जलवायु, मनहर वातावरण, हवाएं धीरे धीरे डोल रही है तो अपने साथ फूलों की सुरभि भी बिखेरती चली जा रही है। बादल धीरे धीरे बरसते हैं तो उनके स्वस्थ शरीर और सुंदर स्वास्थ्य का वरदान मिलती है। नदियाँ कल कल छल छल स्वर में बहती है तो किनारे पर रहने वाले को अमृत बांटती जाती है। झरने सत झर झर आंखों की तरी तथा नमी कल्पनाओं को सुंदर खुराक चित्त को स्वच्छ और पवित्रता प्रदान करती है।
खानों में कोयले और अभ्रक, जंगल में तरह तरह की लकड़ियाँ, फूल फगुनी पर नाचती तितलियाँ, फल भर से झुके जा रहे पेड़, शोभा संपन्न वर्णित घाटी, सुषमा की दर्शन नदियाँ, मोहक मैदान, मन पर जादू जैसा असर करने वाली पर्वत मस्त निवासी, इन सब के साथ यह छोटा नागपुर। एक और पृथ्वी अपने कोष को उगल रही है तो वह कोयला बनकर लोगों के घरों में सोना जा आ रहा है। एक और पृथ्वी अपनी चमक दमक का प्रदर्शन कर रही है तो वह अभ्रक बनकर दुनिया का श्रृंगार भी कर रही है। अपने निरंतर संघर्षों से नदी पत्थरों को उभर खाबड़ कर एक नवीन आकार प्रदान कर रही है, तो उसे लोग श्वेत शालिग्राम कहकर पूजते भी हैं। पत्थरों से करुणा की धारा झर रही है, जिसे लोग झरना कहकर अपनी भावनाओं को देख भी रहे हैं। हमारे यहाँ जो संस्कृति है, जो सभ्यताएं हैं, उसको पत्थर को भी पूजा जाता है और पेड़ पौधों, यहाँ तक जानवर पक्षियों का भी हम लोग सम्मान करते हैं। और यह दृश्य छोटा नागपुर का है। इस छोटा नागपुर में कई दर्शनीय झरने भी हैं, उनमें हुंडरू का झरना निराला है। मैं जब भी रांची गया हुंडरू देखने जरूर जाता हूँ। यह झरना जिसने मेरे मन प्राण पर जादू सा बिखेर दिया है, जिसकी ये स्मृति भूली नहीं जा रही है। झरना है जिसके बारे में लिखते हुए मैं अघाता भी नहीं। रांची के पुरयावली सड़क पर चौदह मील जाने के बाद एक सड़क मिलती है जिसे हुंडरू पहुंचाती है। पुरुलिया रोड से उसकी दूरी मात्र सहज तेरह किलोमीटर है, जो कि रांची से हुंडरू के सत्ताईस मील दूर है। महात्मा गांधी ने कहा है कि साध्य की पवित्रता व महत्ता तभी है जब उसका साधन भी महान हो। महान मंजिल पर पहुंचने के लिए मार्ग भी महान होना चाहिए। जैसा हुंडरू का झरना है वैसा उसका मार्ग भी है। रांची से चलने वाले मुसाफिर को झरना पहुंचने तक ऐसे सुंदर मैदान मिलते हैं कि वहां थोड़ी देर ठहरकर टहलने की इच्छा जरूर आपके मन में होगी। ऐसे जंगल दिखाई पड़ते हैं जिससे भीषणता से सर शायद बाघ को भी डर लग जाए। पहाड़ी उस झरने पर तब दर्शनीय हो जाती है, वर्णित हो चुकी है।
महीना अगस्त का था, इसलिए धान की क्यारी की क्या न्यारी हरियाली है। बल खाती सड़क जिस पर चलने से आनंद आए, पथरीली जमीन पर पत्थर की छाती चीर कर बहने वाली पतली नदी जिसे देखने में आनंद आए, पेड़ों पर चहकती चिड़ियाएं जिनकी चहक सुनने से आनंद आए, सब मिलकर आनंद की कई गुणगान करती हैं। हवाएं डोरी डाल रही है जैसे सलाह देकर डोर हो। छोटा नागपुर के निवासी सादगी के अवतार और गरीबी की मूर्ति हैं, जिनके रहन सहन में शत प्रतिशत कला बसती है। यहाँ कला आप देख सकते हैं। मार्गों में तो खड़े थे जैसे मेरा स्वागत करने के लिए हों। मकई के पौधे कहीं-कहीं अलग बगल में लहरा रहे थे जैसे यहाँ की अनेक किस्में हों। इस प्रकार मार्गदर्शन का आनंद लेते हुए हम हुंडरू के पास पहुँचते हैं। एक बार मन ही मन मैंने झरना को प्रणाम भी किया। नदी को प्रणाम करने की हमारी सभ्यता और संस्कृति आज भी जनमानस में है। गंगा हो या कोई भी झील नदी हो, उसमें बिना पैसा डाले हम बाहर नहीं जाते हैं। पहाड़ों पर पानी की एक अजीब लीला है जिसका मुकाबला न रामलीला करे न रासलीला। पानी इस प्रकार उछल कूद धूम मचाता है कि वह आवाज़ जैसे दस पाँच हाथी एक बार सिंघिया रहे हों और दस पाँच ट्रेन का इंजन एक साथ आवाज़ कर रहा हो। लहर ऐसा मारता है कि आवाज़ों से कान का ज्वालाएं फटने की तैयारी हो रही हो और यह झरना देखने लगता है। वातावरण की पवित्रता ऐसे मालूम होती है मानो हम देवलोक के समीप हैं। क्या यह युग युग में पानी का आघात है? पत्थरों को बर्दाश्त और यूं एक प्रकार के पत्थर की क्षमता का प्रदर्शन है। पर एक पत्थर ऐसा भी है जिसकी छाती को चीर कर पानी निकल जाता है। यूं एक प्रकार से यह जल की क्षमता का प्रदर्शन करता है। सामने पत्थर भी मात है। हाँ, पत्थर मात है करुणा के सामने प्रेम के समान, जिसके अपार बल के स्वरूप पत्थर की छाती से धारा फूटती है। पत्थर की आंख से आंसू निकलता है और पत्थर का कलेजा पिघल जाता है। पानी अपना रास्ता स्वयं बनाता है, वो पत्थर हो या कुछ भी हो उसे चीर देता है। पहाड़ पर नदी का यह खेल, इन नदियों की स्वर्ण रेखा उसके उद्गम स्थान से 50 मील आगे आकर हुंडरू का एक झरना, जिसे स्वर्ण रेखा नदी रांची, धनबाद, सिंहभूमि या बालासोर जिले से होकर बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है।
नदी जहां पहाड़ को पार करने की चेष्टा में पहाड़ को चिढ़ाती है, वहां पानी की कई धाराएं हैं और जब सबकी सब धाराएं एक होकर पहाड़ के नीचे गिरती है, एक विचित्र सा आकार बनाती है जिसकी ऊंचाई 243 फुट है। उजला पानी ऐसा प्रतीत होता है कि पानी के चक्कर और भंवर से पीसकर पत्थर का सफेद चूर्ण गिर रहा हो। आया कि वहाँ के लोग सचमुच अव्यवहारिक हैं। अगर किसी दूसरी जगह में ऐसा झरना होता तो वहाँ के लोग इसके पास दुकान वगैरह सजाकर अपने लिए आय का दूसरा स्रोत या सुविधाएं खोजते। धन्य है हुंडरू। किस युग में किस महाकवि की वर्णित इस गीत की स्वर लहरी और किस प्रेम की रुदन ध्वनि से पिघलकर वह पाषाण बह रहा है। यह कह सकते हैं असंभव है पत्थर का अंत स्थल जैसे पिघलकर बह रहे हों, वैसे यदि मनुष्यों का अंत द्रवित होकर बहने लगा तो संसार से कलह, कपट, स्वार्थ और छीना झपटी का अंत हो जाएगा। यहाँ तरह के पत्थर देखने को मिल रहे हैं, तरह तरह के पत्थर। एक पत्थर है जिसका अंतर फोड़कर विशाल झरना झर रहा है और एक वह भी पत्थर है जिस पर न जाने किस युग में पानी का यह धारा गिर रही है, पर वह जरा भी विचलित नहीं होता है, ज्यों का त्यों खड़ा रहता है, खिसकता भी नहीं है, धंसता भी नहीं है। 243 फुट का यह प्रताप निराला सुंदरता यहाँ साकार हो रही है और वर्ण शक्ति को यहाँ और भावों की कमी हो गई है। ऐसी शोभा जो कभी पुराणों में नहीं पड़ती है और धन्य प्रताप जो सदा सदा के लिए बह रही है। अविरल और विचलित न होने वाले उदाहरण एक बार फिर यहाँ उपस्थित है। दामनी दान करता है तो गुम्मा करता है, पर युग युग में न जाने कितनी पानी यह पहाड़ दान कर चुका है, पर इसको कोई अभिमान नहीं है। आदमी अगर कुछ दान करता है तो उसे अभिमान है, लेकिन पानी को यहाँ कोई अभिमान नहीं है। अंधेरे आवाज़ सुनने तो प्रवाह का अंदाज लगा सकते हैं, बहरे प्रवाह देखते हैं तो आवाज़ का अंदाज लगाने में समुद्र गंभीरता के लिए प्रसिद्ध है, तो वह हुंडरू अपनी चपलता के चलते मशहूर है।
किंवदंती यह है कि इस हुंडरू के सात मील पर कुछ लोगों ने एक प्रपात देखे तो इससे कई गुना बड़ा है, पर वहां जाने का रास्ता इतना बीहड़ और घनघोर और भयंकर है कि जंगल के उस भाग में पहुंचना सकना दुश्वार तक है। अगर बात सही है तो जंगल विभाग को उसका ठीक से पता लगाकर वहां तक मार्ग का निर्माण करना देना चाहिए, जिससे वह प्रपात भी जनता के सामने आ सके। जो भी हो, हुंडरू दर्शनीय है, इसकी याद भूलने की नहीं है। कितने दिन गुजर गए लेकिन पानी आंखों के सामने उसी प्रकार उछल रही है और उसमें जो भावनाएं हैं उनको भी समेटी हुई है। हुंडरू जलप्रपात ये आदिवासियों की भी संस्कृति का ही भाग है और हुंडरू का जलप्रपात उस छोटे से नागपुर में इतने मनमोहक दृश्यों को प्रस्तुत करता है। यह पाठ अपने सार्थकता को प्रदर्शित करते हुए यात्रा के उन चरणों को भी छूता है जो एक अभूतपूर्व अलौकिक यात्राओं के रूप में जाना जाएगा। यह वीडियो आप New Education Point के तरफ से हुंडरू का जलप्रपात पर देख रहे थे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।